बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dear students, welcome to Stars Academy Allama Iqbal Town Lahore. Dear students, a complete e learning app पर आज हम फ्री कंटेंट लेक्चर पढ़ेंगे टी टेन और इसका सिलेबस जो है वो है domain and range of trigonometric functions. तो जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो हैं वो तादाद में छः होते हैं, आप सब जानते हैं, साइन, कॉस, टेन, उसके बाद कॉटेंजेंट, सीकेंट और कोसिकेंट। ये छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं। आज हम इनकी domain और इनकी range के ऊपर जो है वो बात कर रहे हैं, तो काइंडली देखिएगा ज़रा। जी स्टूडेंट्स, सबसे पहले फंक्शन, उस फंक्शन की domain और उस फंक्शन की range. जी my dear students, सबसे पहले नंबर पर y is equal to sin x। Students, sin x का जो फंक्शन है इसमें हम x की जगह पर जो मर्जी है रियल नंबर पुट कर दें, ये फंक्शन ना तो आयोटा जनरेट करेगा ना ही इन्फिनिटी बनेगा। इसका मतलब ये हुआ साइन फंक्शन के अंदर जितनी मर्जी है वैल्यूज़ पुट करते चले जाएं, जितना बड़े से बड़ा एंगल पुट करते चले जाएं, जितना छोटे से छोटा एंगल पुट करते चले जाएं, पॉजिटिव वैल्यू एंटर करें, नेगेटिव वैल्यू एंटर करें, यहाँ से कभी भी इन्फिनिटी जो है वो जनरेट नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम पहले नंबर पर लिखे हुए function y is equal to sine x की बात करेंगे तो इसकी जो domain होगी वो सेट ऑफ रियल नंबर्स, यानी जो मर्जी नंबर इसके अंदर पुट कर दें, ये फंक्शन कोई ना कोई वैल्यू जो वो जनरेट करेगा। जो वैल्यू ये फंक्शन जनरेट करेगा वो माइनस वन और वन के इन बिटवीन ही रहेगी या इसके बराबर होगी। यानी साइन फंक्शन जो है उसकी कम अज़ कम वैल्यू माइनस वन हो सकती है। उसके बाद अगर आप एंगल इसके अंदर ऐड करते चले जाएंगे तो ये माइनस वन से मज़ीद कम नहीं होगी, ये इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी। इंक्रीज़ होते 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 ये वन तक जाएगी। वन तक पहुंचने के बाद ये मज़ीद इंक्रीज़ नहीं होगी बल्कि फिर डिक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी। तो y is equal to sine x जो फंक्शन है उसकी domain set of real numbers और उसकी range माइनस वन और वन और इसके इन बिटवीन ये क्लोज्ड इंटरवल होगा। दूसरे नंबर पर y is equal to cosine x। तो स्टूडेंट कॉस फंक्शन जो है इसके अंदर भी आप जो मर्जी है रियल नंबर पुट कर दें, ये फंक्शन भी ना तो आयोटा जनरेट करेगा ना ही ये फंक्शन इन्फिनिटी की तरफ मूव करेगा। तो दूसरे नंबर पर जो लिखा हुआ फंक्शन है हमारा y is equal to cosine x, इसकी domain set of real numbers और इसकी range जो है वो भी यही होगी जो कोसाइन फंक्शन, साइन फंक्शन की हमने ऊपर लिखी है। यानी अगर आप कॉस फंक्शन के अंदर एंगल x की जगह पर कोई भी वैल्यू पुट करते चले जाएंगे, ये फंक्शन अपनी वैल्यू को जनरेट करेगा, डेफिनेट वैल्यू होगी वो, इनडेफिनेट वैल्यू नहीं होगी। उसकी मिनिमम वैल्यू माइनस वन होगी, लेकिन अगर एंगल आप बड़े से बड़ा पुट करते चले जाते हैं तो माइनस वन से वैल्यू छोटी नहीं होगी, बल्कि माइनस वन से ये वैल्यू बढ़ना शुरू हो जाएगी, वन तक बढ़ेगी, वन तक बढ़ने के बाद मज़ीद नहीं बढ़ेगी, फिर ये कम होना शुरू हो जाएगी। यानी ये ग्राफ जो है ये भी माइनस वन और वन के दरमियान ही फ्लक्चुएट करेगा। तीसरे नंबर पर जो फंक्शन है हमारा वो है y is equal to tan x। Students हम जानते हैं कि ये जो tan x है ये बराबर होता है sin x over cos x के। अब इस फंक्शन में हमें उन वैल्यूज से बचना है जहां पर cos x जो है वो इक्वल टू ज़ीरो होता है, यानी cos x should not be equal to zero। वजह क्या है कि अगर कोसाइन फंक्शन ज़ीरो हो गया तो ये क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड या इन्फिनिटी हो जाएगा। तो हमें उन वैल्यू से बचना है। तो टेन फंक्शन में हम सारे का सारा रियल नंबर्स का सेट जो है वो पुट नहीं कर सकते, हमें x की ऐसी वैल्यूज़ निकालना पड़ेंगी उस सेट में से जिन वैल्यूज़ के ऊपर कोसाइन फंक्शन जो है वो ज़ीरो के बराबर हो रहा हो। तो स्टूडेंट्स हम जानते हैं कोसाइन फंक्शन कहाँ ज़ीरो होता है, पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स के ऊपर। यानी जब जब ये जो क्वाड्रेंटल एंगल है उसकी टर्मिनल साइड वाई एक्सिस के ऊपर आएगी, चाहे वो ओ वाई के ऊपर हो या ओ वाई डैश के ऊपर हो, वहां पर टेंजेंट फंक्शन जो है वो अनडिफाइंड होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीसरे नंबर पर लिखा हुआ फंक्शन है y is equal to tan x, इस फंक्शन में हम x belongs to r and x should not be equal to 2n plus 1 pi by 2, यानी हम इसमें x की जगह पर हर रियल नंबर पुट कर सकते हैं, लेकिन ऐसा रियल नंबर पुट नहीं कर सकते जो पाई बाय टू का ऑड मल्टीपल हो। क्यों कि पाई बाय टू का ऑड मल्टीपल जो है उस एंगल की टर्मिनल साइड वाई एक्सिस के ऊपर आती है, और वाई एक्सिस के ऊपर जिस एंगल की टर्मिनल साइड आएगी उस एंगल के ऊपर टेन फंक्शन जो है वो अनडिफाइंड होगा या इन्फिनिटी होगा। That's why हम इसको पुट नहीं कर सकते। रह गई इसकी range की बात, तो टेन फंक्शन जो है उसकी range नेगेटिव इन्फिनिटी और पॉजिटिव इन्फिनिटी के इन बिटवीन होती है। टेन फंक्शन का जो ग्राफ है माइनस इन्फिनिटी से आता है, ज़ीरो होता है और फिर पॉजिटिव इन्फिनिटी की जानिब चला जाता है। यानी टेन फंक्शन जो है पूरे का पूरा सेट ऑफ रियल नंबर्स उसमें से कोई भी वैल्यू जनरेट कर सकता है। नेक्स्ट हमारा जो फंक्शन है वो हम ले लेते हैं y is equal to cot x। तो my dear students, cot x को अगर आप देखें तो कॉट फंक्शन बराबर होता है, अब की बार कॉस फंक्शन ऊपर चला गया, साइन फंक्शन जो वो नीचे आ गया। तो अब हमें किन से बचना है, जहां पर साइन एक्स की वैल्यू ज़ीरो है वो वैल्यूज़ जो हैं हम इसके अंदर कंसिडर नहीं कर सकते। तो ये वैल्यूज़ कहाँ पर होती हैं, एन पाई एक्स एक्सिस के ऊपर। तो चौथे नंबर पर जो फंक्शन है हमारा cot x, y is equal to cot x, तो इसमें x की हम सारी वैल्यूज़ पुट कर सकते हैं, but this x should not be equal to n pi, यानी ये टर्मिनल साइड जो है ये एक्स एक्सिस के ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे एंगल्स जिनकी टर्मिनल साइड एक्स एक्सिस के ऊपर आती है, अगर उन एंगल्स को हम कोटेंजेंट फंक्शन के अंदर पुट कर दें तो उसका जवाब अनडिफाइंड या इन्फिनिटी आ रहा होता है। तो इस वजह से कॉट फंक्शन की domain में से हमें एन पाई, पाई के जो मल्टीपल्स हैं उनको निकालना पड़ेगा। रह गई इसकी range की बात, तो इसकी range भी वही होती है नेगेटिव इन्फिनिटी और पॉजिटिव इन्फिनिटी के इन बिटवीन कॉटेंजेंट फंक्शन जो है वो कोई भी वैल्यू जनरेट कर सकता है। नेक्स्ट पांचवें नंबर पर y is equal to secant x। तो my dear students, अगर आप इसे देखें तो ये चीज़ वन ओवर कॉस एक्स के बराबर है। तो स्टूडेंट्स आपको ये समझने में दिक्कत नहीं होगी कि यहाँ पर भी हमें उन्हीं एंगल्स से बचना है जो एंगल टेन में हमने बचे थे जिनसे, यानी टेन के डिनोमिनेटर में भी कॉस है, सीकेंट के डिनोमिनेटर में भी कॉस है, तो हमें एंगल की उन वैल्यू से बचना है जहाँ पर कॉस एक्स की वैल्यू ज़ीरो होती है। वजह क्या है कि यहाँ पर सीकेंट फंक्शन जो है वो भी अनडिफाइंड हो जाएगा। तो जब हम सीकेंट फंक्शन की domain की बात करते हैं y is equal to secant x, तो सीकेंट की domain वही होगी जो टेन फंक्शन की होगी, क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर में कोसाइन फंक्शन जो है वो मौजूद है। X should not be equal to n pi। हाँ, इसकी range का जहाँ तक ताल्लुक है तो सीकेंट का जो ग्राफ है वो माइनस इन्फिनिटी से आता है, माइनस वन के बराबर होता है और फिर दोबारा माइनस इन्फिनिटी की जानिब चला जाता है। जब ये माइनस इन्फिनिटी की जानिब चला जाता है तो फिर उसी एंगल की राइट हैंड साइड से ग्राफ पॉजिटिव इन्फिनिटी से आता है, फिर प्लस वन होता है और दोबारा पॉजिटिव इन्फिनिटी की जानिब जो है वो चला जाता है। तो यहाँ से इसकी जो range आएगी वो क्या आएगी, y is less than और equal to minus one and y is greater than और इक्वल टू वन। यानी इसको लिखने का दूसरा तरीका ये भी है Minus infinity to minus one union one to positive infinity, यानी इसकी वैल्यू माइनस वन हो सकती है, वन भी हो सकती है, लेकिन इसके इन बिटवीन सीकेंट फंक्शन की कोई भी वैल्यू जो वो नहीं आ रही होगी, तो ये इसकी range इस तरह से हम डिफाइन करेंगे। नेक्स्ट नंबर है, छठे नंबर पे फंक्शन है y is equal to cosecant x। तो डियर स्टूडेंट्स आपको नज़र आ रहा होगा कि अब की बार इस फंक्शन को हम लिख सकते हैं वन ओवर साइन एक्स। तो हमें उन एंगल्स से बचना है जहाँ पर साइन एक्स जो है वो इक्वल टू ज़ीरो होता है, यानी x की वैल्यू जो है वो that should not be equal to n pi. यहाँ पर cos x should not be equal to zero and x should not be equal to two n plus one pi by two. तो आपको नज़र आ रहा होगा कि कोटेंजेंट फंक्शन हो या कोसिकेंट फंक्शन हो, दोनों की domain जो है वो एक जैसी होगी। दोनों के डिनोमिनेटर में साइन एक्स है और हमें साइन एक्स के ज़ीरो होने से बचना है। तो लास्ट छठे नंबर पर फंक्शन है y is equal to cosecant x। तो ये x जो है ये कोई भी रियल नंबर हो सकता है, लेकिन this x should not be equal to n pi। ये n पाई नहीं है, ये two n plus one pi by two है। सीकेंट फंक्शन के लिए odd multiple pi by two के हम माइनस करेंगे, कोसिकेंट फंक्शन के लिए एन पाई जो है वो नहीं हो सकता। रह गई इसकी range की बात, तो इसकी range भी वही होगी जो सीकेंट फंक्शन की range है। सीकेंट और कोसिकेंट फंक्शन की range एक जैसी होती है, तो वो क्या आ जाएगी जी, माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी तक। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, हमने ना छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो हैं वो डिस्कस किए हैं। आप देख रहे हैं कि साइन और कोसाइन दोनों की range एक जैसी है, टेन और कॉट दोनों की range एक जैसी है, सीकेंट और कोसिकेंट जो वो दोनों की range एक जैसी है। अच्छा, साइन और कॉस दोनों की domain एक जैसी है, लेकिन टेन और सीकेंट की domain एक जैसी है, और इधर कॉट और कोसिकेंट की domain जो है वो एक जैसी है। आप काइंडली इसका स्क्रीनशॉट जो वो ज़रूर ले लें, मैं एक साइड के ऊपर ही खड़ा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और उम्मीद है कि आज का ये लेक्चर जो है वो आपको ज़रूर समझ आया होगा। नेक्स्ट डिस्कशन के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होती है। जैसा कि मैं अपने हर लेक्चर में रिक्वेस्ट किया करता हूँ कि आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और उसके बाद अगर आपको मुनासिब लगे तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर अपग्रेडेड वीडियो जो उसका नोटिफिकेशन आपको पहुंच सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट डिस्कशन और लेक्चर्स में आपसे मुलाकात होती है। तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।